Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
विटामिन सी से भरपूर आंवला को हमारे आयुर्वेद में अमृत के समान माना गया है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसे हम अपनी डाइट में शामिल करें तो हम कई बीमारियों से बच सकते हैं। ये हमारे इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है। ये हमारे आँख, बाल, हड्डियों और त्वचा के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आंवला का अचार बनाने के लिए हमने आंवला को धुल करके ले लिया है। ये अचार हम उबाल कर बना रहे हैं। अचार में डालने के लिए हमने ले ली है हरी मिर्च और लहसुन। थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च लिया है, हल्दी पाउडर आधा चम्मच लिया है, नमक लिया है स्वादानुसार। सबसे पहले हम आंवले को उबलने के लिए रख देते हैं। एक बर्तन में हम आंवला को डालेंगे, उसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे ढककर हम उबाल लेंगे। आंवला को हमें बहुत देरी तक नहीं उबालना है, नहीं तो ये एकदम गल जाता है। और सबसे ज़्यादा ध्यान यहीं पर देना है, अगर आंवला ज़्यादा गल जाता है तो अचार का टेस्ट उतना अच्छा नहीं आता है। आंवला को हमें बस हल्का सा ही सॉफ्ट करना है। जब तक आंवला पक रहा है तब तक हम मिर्ची और लहसुन को दरदरा कर लेते हैं। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो आप मिर्ची ज़्यादा डाल सकते हैं। मिर्ची और लहसुन को पीसना नहीं है हमें, बस हल्का सा दरदरा करके लेना है। ये टेस्ट बहुत अच्छा आता है अचार का। आंवला चेक कर लेते हैं। आंवला सॉफ्ट हो चुका है, इसे हम निकाल लेते हैं, पानी से अलग कर लेते हैं। आंवले का बस कलर चेंज हुआ है और हल्का सा सॉफ्ट हुआ है। इसे हमने बहुत ज़्यादा नहीं पकाया है ताकि इसका टेस्ट अचार में बहुत अच्छा आए। और इसका पानी हम बिल्कुल भी फेंकेंगे नहीं। इस पानी को हम ठंडा करके एक बॉटल में रख लेंगे या किसी ग्लास में, और जब भी आप बाल धुलें आप इसका यूज कर सकते हैं। ये बहुत ही फ़ायदेमंद पानी है, इसे बिल्कुल मत फेंकिएगा। आंवला हल्का सा ठंडा हो जाए तो हम इसके बीज अलग कर लेंगे। आंवला को हमने बहुत ज़्यादा नहीं उबाला है तो हमें चाकू का इस्तेमाल करना पड़ सकता है। इसको हम एक एक पीस अलग कर लेंगे और बहुत ही सॉफ्ट है, इसके बीज आसानी से निकल जाएंगे। हम हाथ से भी दबा दें तो भी निकल जाएंगे, लेकिन हमने चाकू का इस्तेमाल किया है ताकि एक एक पीस अच्छे से निकल आए, टूटे नहीं। इसी तरीके से हम आंवला के सारे पीस अलग कर लेंगे। आंवला का बीज निकाल दिया है हमने। अब हम इसमें डाल देते हैं लहसुन और मिर्ची। थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे, आप चाहे तो पिसी हुई लाल मिर्च डाल सकते हैं। इससे अचार का कलर बहुत अच्छा आता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा बन जाता है। हल्दी पाउडर हम बहुत थोड़ा सा डालेंगे, एकदम हल्का सा कलर आना चाहिए, पीलापन रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा हल्दी डालने की ज़रूरत नहीं है। नमक डाल देते हैं स्वादानुसार और एक चम्मच के करीब हम सरसों का तेल डालेंगे। ये सरसों का तेल हमें थोड़ा सा ही डालना है, लेकिन डालना है, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है अचार का और अचार ख़राब भी नहीं होता है। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेते हैं। सारी चीज़ें अच्छे से मिल गई हैं और ये आंवला का टेस्टी अचार बनकर के तैयार है। एकदम कम सामान में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी अचार, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी।
और ये अचार बिल्कुल भी ख़राब होने वाला नहीं है। इसे हम महीनों स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी खाने का मन करे तुरंत फिर से बना सकते हैं। इसे आप चाहे तो एयर टाइट डिब्बे में रख सकते हैं या किसी चीनी मिट्टी के बर्तन में रख लें और इसे डेली यूज करें। ये बहुत ही फ़ायदेमंद अचार है। अगर आप इसे लंबे समय के लिए स्टोर करना चाहते हैं तो बस थोड़ा सा ध्यान दें कि जब भी आंवला को उबालें तो बहुत ज़्यादा वो गलने ना पाए, हल्का सा ही उबालें। उबालने के बाद इसका पानी पूरी तरीके से निकल जाए तब इसका अचार बनाएं और थोड़ा सा सरसों का तेल ज़रूर डालें। इससे अचार लंबे समय तक चलेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आंवला का यूज हम मुरब्बा, चटनी, अचार, जैम और जूस, कैंडी या इसका सूखा पाउडर बना करके इसका यूज कर सकते हैं और इसके हम ढेर सारे फ़ायदे ले सकते हैं। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you for watching my video.